Hello friends, welcome to my YouTube channel agri exam cracker Adda में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज मैंने top thirty most important objective type question answer को सम्मिलित किया है, जो कि आपके agriculture competitive exams में पूछे जाते हैं। ये चाहे जिस तरीके का एग्जाम हो, एग्रीकल्चर जेई एई से संबंधित सारे ये प्रश्न मैंने इस वीडियो में सम्मिलित किया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है आप लोगों के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि विश्व में सबसे बड़ा कृषि उत्पाद निर्यात राष्ट्र कौन सा है? तो उस राष्ट्र का नाम आप लोग देख सकते हैं, यहाँ चार ऑप्शन है। राइट ऑप्शन क्या होगा? राइट ऑप्शन है सी, इसका आंसर सी होगा, अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व में बांस के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका बी नंबर, द्वितीय स्थान है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन है कि निम्न में से कौन सी भारतीय निर्यात की परंपरागत वस्तु है जो भारत हमेशा निर्यात ही करता है? तो इसका राइट आंसर होगा आपका डी नंबर, यानी उपरोक्त सभी, जूट, चीनी, मसाले, ये सब भारत निर्यात करता है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार है कि पीस क्लोज का संबंध किससे है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने दिया है, आप लोग ऑप्शन पढ़ सकते हैं, इसके बाद आंसर दे सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कृषि समझौता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर पाँच कि निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? विश्व खाद्य पुरस्कार उन्नीस सौ सतासी, बोरलाग पुरस्कार उन्नीस सौ तिहत्तर, कुरियन पुरस्कार उन्नीस सौ नब्बे, गोपाल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका प्रश्न नंबर पाँच का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, गोपाल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ पैंसठ। ये सुमेलित नहीं है, ये सही नहीं है। नेक्स्ट है ब्लू बॉक्स का संबंध किससे है? इसमें भी चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं, आप लोग ऑप्शन पढ़ सकते हैं, चुनाव कर सकते हैं, फिर इसके बाद राइट आंसर बता सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, कृषि सब्सिडी से। नेक्स्ट है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें भी चार ऑप्शन आप लोगों के सामने हैं। प्रश्न नंबर सात का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, इसमें है to a hunger free world के लेखक सलीम अली हैं, ये असत्य है। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर आठ, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? इसमें भी चार ऑप्शन हैं, आप लोग ऑप्शन पढ़ सकते हैं। प्रश्न नंबर आठ का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, चीन विश्व में सबसे अधिक अफीम का उत्पादन करता है, ये गलत है। प्रश्न नंबर नौ है, राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? जोधपुर राजस्थान, नैनीताल उत्तराखंड, झांसी उत्तर प्रदेश या देवास मध्य प्रदेश। तो प्रश्न नंबर नौ का राइट आंसर होगा सी, झांसी उत्तर प्रदेश।
प्रश्न नंबर दस है, भारत की सिंचाई क्षमता अड़तालीस प्रतिशत निम्न में से किससे पूरा होता है? बड़ी परियोजनाओं से, लघु परियोजनाओं से, मध्यम परियोजनाओं से, लघु एवं बड़ी परियोजनाओं से। तो दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, लघु एवं बड़ी परियोजनाओं से। नेक्स्ट है, रैचिंग पद्धति खेती से खेती किस देश में की जाती है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, राइट ऑप्शन होगा डी, ऑस्ट्रेलिया। प्रश्न नंबर बारह है, भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, मिश्रित खेती। नेक्स्ट है, खेती की वह कौन सी प्रणाली है जिसमें किसान का सीधा संबंध राज्य से होता है? कौन सी प्रणाली है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, काश्तकारी खेती। नेक्स्ट है, बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में किस प्रकार की खेती की जाती है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, दियारा खेती। नेक्स्ट प्रश्न है कि पर्माकल्चर किसका पर्याय है? व्यापारिक खेती, सिंचित खेती, पारिस्थितिकी खेती, इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न नंबर पंद्रह का राइट आंसर होगा सी, पारिस्थितिकी खेती। नेक्स्ट है प्रश्न नंबर सोलह कि भारत में झूमिंग खेती किन क्षेत्रों में की जाती है? सोलह का राइट आंसर होगा डी, पूर्वोत्तर प्रदेशों में। नेक्स्ट है, सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं? तो सब्जियों की व्यापारिक खेती को क्या कहते हैं? मैंने एक वीडियो बना के डाला हूँ सभी खेतियों के बारे में, आप लोग देख सकते हैं, उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो सत्रह का राइट आंसर होगा सी, ओलरीकल्चर कहते हैं। प्रश्न नंबर अट्ठारह है कि स्टॉक फार्मिंग का संबंध किससे है? अट्ठारह का राइट आंसर होगा ए, पशुओं के प्रजनन से। प्रश्न नंबर उन्नीस है, विटीकल्चर का संबंध किससे है? सिल्क उत्पादन, अंगूर उत्पादन, शहद उत्पादन या ऊन उत्पादन। तो उन्नीस का राइट आंसर होगा बी, अंगूर उत्पादन से। प्रश्न नंबर बीस है, पौधों की सामान्य वृद्धि के लिए मिट्टी का पीएच मान कितना होना चाहिए? राइट आंसर है ए, छः से साढ़े सात के मध्य। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में से भारत में से निम्न में से कौन कौन वाणिज्य फसल है? गन्ना, तंबाकू, जूट, उपरोक्त सभी। इक्कीस का राइट आंसर होगा आपका डी, उपरोक्त सभी, गन्ना, तंबाकू और जूट तीनों होगा।
नेक्स्ट है, कौन सा भारतीय राज्य दालों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान। तो 22 का राइट आंसर होगा सी, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, भारत में चावल उत्पादक राज्यों में प्रथम स्थान किसका है? तो पश्चिम बंगाल का है, राइट ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत का सबसे बड़ा खाद्यान्न उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर होगा ए, उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? 26 का राइट आंसर होगा बी, भारत दुनिया में सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ये नहीं है क्योंकि चीन है। नेक्स्ट है, भारत में कौन सी एजेंसी खाद्यान्न उत्पादन की खरीद, वितरण और भंडारण के लिए जिम्मेदार होता है? कृषि मंत्रालय, भारतीय खाद्य निगम, नोफेड और ट्राईफेड। तो प्रश्न नंबर 27 का राइट आंसर होगा बी, भारतीय खाद्य निगम। नेक्स्ट है, गन्ने के उचित एवं लाभकारी मूल्य को मन, कौन मंजूरी देता है? तो 28 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, आर्थिक मामलों के मंत्रिमंडलीय समिति। नेक्स्ट है, भारत में कृषि उत्पादों को बाजार में कौन नियंत्रित करता है? इसका राइट आंसर होगा बी, राज्य द्वारा अधिनियत अधिनियमित कृषि उपज बाजार सीमित अधिनियम। और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यही कथन सही नहीं है, ऑप्शन बी, चीन जो है सबसे बड़ा सब्जियों का उत्पादक देश है, इसके बाद भारत है सेकंड नंबर पर। तो ये रहे friends top thirty most important परीक्षा उपयोगी प्रश्न। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.